Hey guys, welcome back to another video. और आज हम देखने वाले हैं अपनी मेडिसिनल केमिस्ट्री थर्ड का सिक्स सेमेस्टर की यूनिट टू का लेक्चर नंबर टू। तो इससे पहले वाले लेक्चर में हमने देखा था कि macrolide Antibiotics क्या होते हैं, हमने उनका बेसिक इंट्रोडक्शन देखा था, उनका स्ट्रक्चर देखा था, जनरल स्ट्रक्चर, और उसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है हमने उसके बारे में पढ़ा था और उसके यूजेस भी देखे थे। और आज हम देखने वाले हैं macrolide Antibiotics की तीन क्लासेस के बारे में, जिसमें हमारी पहली है erythromycin और Clarithromycin और फिर है हमारी Ezithromycine. तो जिस तरह से हमने बीटा लैक्टम antibiotics पढ़ी थी, तो बीटा लैक्टम में हमारी उसकी कुछ क्लासेज थी, जिसमें हमारी एक पेनिसिलिन थी और उसके अलावा एक हमारी सेफेलोस्पोरिन थी। तो हमने ये दो क्लासेस के बारे में पढ़ा था बीटा लैक्टम की। और इन दोनों में खास क्या था, क्योंकि इनमें क्या है बीटा लैक्टम रिंग प्रेजेंट थी। तो बीटा लैक्टम रिंग अगर ये दोनों ड्रग्स में प्रेजेंट है तो ये बीटा लैक्टम antibiotics की क्लास बन जाती है। तो इसी तरह से सेम हमारी तो macrolide Antibiotics में क्या है लैक्टोन रिंग प्रेजेंट होगी, और लैक्टोन रिंग प्रेजेंट होने की वजह से क्या है ये जो है मैक्रोलाइड की क्लास बन जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे erythromycin के बारे में। तो हम इसका बेसिक जो है स्ट्रक्चर देखेंगे, उसके बाद जो इसकी करेक्टरिस्टिक देखेंगे और फिर देखेंगे इसके यूजेस और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। तो इसमें हम सार नहीं पढ़ेंगे। तो इससे पहले आपने जितने भी antibiotics पढ़ी थी तो उनके जो है सार भी आपने पढ़े थे और स्टीरियो केमिस्ट्री भी पढ़ी थी, यानी स्ट्रक्चर के बारे में उसके। तो इस वाले में जो है हम यानी जो ये जो ड्रग्स हैं इनके जो है सार के बारे में नहीं पढ़ेंगे और ना ही हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। तो दो चीज़ें हमको नहीं पढ़नी है, हमको बस उनका स्ट्रक्चर देखना है और जो है इनकी जो करेक्टरिस्टिक हैं और जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे erythromycin. तो erythromycin क्या है, ये macrolide Antibiotics की ही एक क्लास है, यानी इनमें भी जो है लैक्टोन रिंग प्रेजेंट होती है। जैसे मैक्रोलाइड में क्या है लैक्टोन रिंग प्रेजेंट रहती है, ऐसे ही इनमें भी जो है लैक्टोन रिंग प्रेजेंट रहती है। तो इसकी वजह से क्या है ये macrolide Antibiotics की क्लास बन जाती है। और बात करें इसके स्ट्रक्चर की, तो इसके स्ट्रक्चर को याद करने की कोई ट्रिक नहीं है, ये आपको मेहनत से जो है याद करना पड़ेगा। और अगर आप इसका स्ट्रक्चर याद कर लेते हो तो एग्जाम में जो है आपको अच्छे खासे नंबर मिल जाएंगे और ज़्यादा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो स्ट्रक्चर बहुत यूजफुल होता है और एग्जाम में जो है कॉपी में जो अगर आप इसे बनाते हो तो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है और जो है मार्क्स आपको आसानी से मिल जाते हैं। तो इसके स्ट्रक्चर को आप कोशिश करना कि आप इसे किसी तरह से याद कर पाओ, और आप इसे याद करने की बजाय इसे बार बार अगर बना के देखोगे तीन चार बार अपनी कॉपी में तो आसानी से जो है आपको ये लर्न हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं इसकी करेक्टरिस्टिक। तो एक एक करके हम पढ़ेंगे कि क्या इसकी करेक्टरिस्टिक्स है। तो इसकी जो करेक्टरिस्टिक आप ध्यान से देख लेना, क्योंकि आगे जो दो हमारे जो ड्रग आएंगे Clarithromycin और Azithromycin, तो उसमें भी जो है सेम करेक्टरिस्टिक होने वाली है। तो सबसे पहले हम इसकी पहली करेक्टरिस्टिक देखते हैं। तो they are white slightly yellow crystalline powder. तो ये इनके नेचर के बारे में बताया है कि इनका जो कलर वाइट हो सकता है और स्लाइटली येलो भी हो सकता है, और क्या ये क्रिस्टलाइन फॉर्म में होते हैं, यानी जैसे आपने सॉल्ट देखा है, जैसे नमक होता है क्रिस्टल फॉर्म्स में, सेम ये भी क्या है उसी की तरह क्रिस्टल फॉर्म में भी यानी पाए जाते हैं। उसके बाद हम इसके दूसरी कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो it is hygroscopic in nature. Hygroscopic का मतलब होता है वाटर को क्या है एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे हम नमक को बाहर छोड़ देते हैं तो वो क्या है जो नमी होती है, मॉइस्चर होता है, उसको क्या है एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो इसी तरह से ये जो ड्रग होता है ये भी क्या है नमी को जो है एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये हाइग्रोस्कोपिक होते हैं। और अब बात करते हैं इसके थर्ड की, तो वो हमारा it is odourless and bitter in taste, ठीक है। तो एक तो इसमें कोई स्मेल नहीं आती है, और इसके अलावा जो है इसका जो टेस्ट होता है वो काफ़ी कड़वा होता है। और इसके अगली कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो वो है हमारे they are slightly soluble in water and poorly in alcohol. तो स्लाइटली सॉल्यूबल का मतलब है कि अगर हम इसे पानी में अगर घोलते हैं तो ये धीरे धीरे डिजोल्व होगा, यानी काफ़ी जो है धीमा जो है इसका सॉल्यूबल जो प्रॉपर्टी होती है पानी में, तो ये जो है स्लाइटली सॉल्यूबल होती है। और हम बात करें कि अल्कोहल में, तो वो भी जो है इसमें काफ़ी स्लो रहता है, यानी अल्कोहल में भी ये काफ़ी स्लो डिजोल्व होती है। और दोनों में ही जो है स्लाइटली और पुअरली जो है डिजोल्व होती है। अब बात करें इसके अगले पॉइंट की, तो वो हमारा they are metabolized in liver. तो इनका जो मेटाबॉलिज्म होता है वो लिवर में होता है कम्प्लीटली। और अगले पॉइंट की बात करें तो they are always stored in air tight container, ठीक है। तो ये जो है सभी मेडिसिन के लिए जो है एप्लीकेबल जो करेक्टरिस्टिक होती है। तो एक तो क्या है ये जो मेडिसिन है ये क्या है हाइग्रोस्कोपिक होती है। तो हाइग्रोस्कोपिक यानी अगर आप इन्हें बाहर छोड़ देते हो तो क्या नमी को, मॉइस्चर को जो है एब्जॉर्ब कर लेंगे और इसकी वजह से क्या है वो ख़राब हो जाएंगे। तो ऐसी जो मेडिसिन होती हैं इन्हें क्या एयर टाइट कंटेनर में रखा जाता है ताकि जो है बाहर से बिल्कुल भी नमी अंदर ना आ पाए और क्या है मेडिसिन बनी रहे। और उसके अलावा इसे सनलाइट से बचा के रखना पड़ता है। जैसे आप क्या मेडिसिन के पीछे लेके देखते हो इंस्ट्रक्शन, यानी बच्चों की पहुंच से दूर रखें, सनलाइट से दूर रखें, डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें या फिर उसे फ्रीज ना करें और एयर टाइट कंटेनर में रखें। तो ये इसकी बेसिक सी करेक्टरिस्टिक होगी। और अब बात करते हैं इसकी अगली की, तो वो हमारा it is used for upper respiratory tract infection and breathing problem. तो इसका जो यूज होता है वो हमारा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है, यानी हमारे गले में जो है इन्फेक्शन वगैरह हो जाता है तो उस केस में जो है इसे यूज किया जाता है। और सांस लेने में अगर दिक्कत आती है तो उसके लिए भी इसे यूज किया जाता है। तो ये हो गए इसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स। तो आप इन करेक्टरिस्टिक्स को आसानी से याद कर लेना। और अब बात करते हैं इसके अगले पॉइंट की, तो वो है हमारा erythromycin ए और erythromycin बी और erythromycin सी। तो ये जो है erythromycin के अलग अलग फॉर्म्स हैं। तो erythromycin से ही हमारा erythromycin बी बनता है और erythromycin सी बनता है, यानी इसी से ये दोनों ड्राइव होते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आ जाता है हमारा कि it is derived from erythromycin A. तो यानी जो erythromycin बी होता है ये भी हमारा ए से ही ड्राइव होता है, यानी ए से ही बनाया जाता है। और जो सी होता है हमारा erythromycin सी, ये भी हमारा क्या है erythromycin ए से ही बनाया जाता है। तो पहले जो फर्स्ट जो पॉइंट है वो दोनों में सेम ही हो जाता है। तो दूसरे पॉइंट की हम बात करें तो लेस एक्टिव देन ए, ठीक है। तो इसकी जो एक्टिविटी होती है वो क्या है ए से थोड़ी सी कम होती है, ए के कंपेयर में काफ़ी कम होती है। और erythromycin सी है, इसकी क्या है जो एक्टिविटी होती है वो इक्वल होती है, यानी ए की तरह ही इसकी जो सेम एक्टिविटी होती है।
अब बात करें इसके कुछ स्ट्रक्चर की, तो बात करें इसके जो सी कार्बन नंबर जो ट्वेल्व प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो उस पर जो है ओ एच ग्रुप लगा रहता है, यानी कार्बन नंबर ट्वेल्व पे ओ एच ग्रुप जुड़ा होगा। और इसका जो कार्बन नंबर ट्वेल्व होता है उस पर क्या है ओ सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा होगा, है ना। और इसके अगर अगले पॉइंट की बात करें तो ये मोर स्टेबल होता है, यानी इसकी स्टेबिलिटी अच्छी होती है, और इसकी स्टेबिलिटी जो है लेस होती है, यानी ये कम स्टेबल होता है। तो ये दोनों की कुछ प्रॉपर्टीज होगी, यानी erythromycin बी की और सी की, और ये क्या है दोनों सेम ही जो है ए से ही ड्राइव होते हैं। तो आपको ये चीज़ भी याद रखनी है। और अब बात करते हैं प्रोडक्ट फॉर्मेशन की, तो प्रोडक्ट क्या होता है, तो प्रोडक्ट पे क्या है, ये एक अलग टॉपिक है, इसके बारे में हम बाद में जो है अलग एक चैप्टर में जानेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हम इसे शॉर्ट में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो जैसे क्या है, जो erythromycin जो ड्रग्स होते हैं ये क्या है काफ़ी बिटर होते हैं टेस्ट में, तो जैसे ही आप इन्हें खाते हो तो आपको क्या है वॉमिटिंग वगैरह हो सकती है। और क्या है ये थोड़े से इनकी जो सेल्युबिलिटी होती है वो थोड़ी बहुत ज़्यादा कम रहती है, तो अगर आप इसे खा लेते हो तो ये क्या है धीरे धीरे यानी डिजॉल्व होता है आपकी बॉडी में। तो इस केस में क्या है, इसे जो है प्रोड्रग की फॉर्म में दिया जाता है, है ना। इसे क्या है सीधे सीधे आपको नहीं दिया जाता है क्योंकि ये कड़वा होता है और इसकी सॉल्युबिलिटी भी कम रहती है। तो फिर क्या है इसका प्रोड्रग बनाया जाता है। अब प्रोड्रग का क्या मतलब होता है, जैसे सपोज ये हमारा ड्रग है, है ना, और इसके साथ हमने एक मॉलिक्यूल जोड़ दिया, यानी प्रोड्रग का हमने मॉलिक्यूल जोड़ दिया, तब जो ये मेन ड्रग है ना ये क्या है इनएक्टिव हो जाएगा, है ना। जैसे ये क्या है ये मॉलिक्यूल हमने जोड़ दिया तो इसके इसकी वजह से क्या है ये इनएक्टिव हो जाएगा। लेकिन जब हम इस पूरे को जो है जब खाएंगे ना, जब ये हमारी बॉडी में अंदर जाएगा ना, तो ये जो प्रोड्रग का ये जो मॉलिक्यूल है ये इससे डिटैच हो जाएगा, यानी ये यहाँ से हट जाएगा और ये जो मेन ड्रग है वो क्या है एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसकी ज़रूरत क्या पड़ी इसकी मॉलिक्यूल की, इसे डायरेक्टली भी तो लिया जा सकता था। तो ये मॉलिक्यूल क्या करता है, तो ये क्या है इसके जगह पे हम कुछ ऐड कर सकते हैं, जैसे हम क्या है कोई शुगर ऐड कर सकते हैं, ठीक है, इस मॉलिक्यूल की फॉर्म में। तो इसका क्या है जो टेस्ट होता है वो थोड़ा सा इंप्रूव हो सकता है, है ना। और क्या है इसकी सॉल्युबिलिटी को बढ़ाने के लिए क्या है कोई भी यहाँ पे कोई मॉलिक्यूल ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो जब हम इसे खाएंगे तब हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जैसे ही ये बॉडी में पहुंचेगा तो ये मॉलिक्यूल यहाँ से हट जाएगा और जो मेन ड्रग है वो एक्टिव हो जाएगा, और इससे क्या है हम आसानी से जो उसे खा पाते हैं। तो इसलिए क्या है प्रोडक्ट की फॉर्म में इसे दिया जाता है। अब बात करें इसके पॉइंट्स की, तो erythromycin is bitter in taste and less solubility, so they are available in the form of prodrug. तो ये क्या है erythromycin क्या है प्रोड्रग की जो फॉर्म में अवेलेबल होते हैं। बात करें अगले पॉइंट की, तो when we use erythromycin in form of prodrug then solubility and taste will increase, ठीक है। तो अगर हम प्रोडक्ट की फॉर्म में अगर यूज करते हैं erythromycin को तो उसकी जो सॉल्युबिलिटी होती है और उसका जो टेस्ट होता है वो क्या है बढ़ जाता है। अब बात करें इसके मोड ऑफ एक्शन की, तो मोड ऑफ एक्शन इसका बहुत ही आसान है, आप ईजिली जो है लर्न कर सकते हो उसे। तो सबसे पहले हम बात करें तो it is bacteriostatic in nature. तो बैक्टीरियोस्टेटिक क्या होता है, ये क्या है बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देते हैं, और जो बैक्टीरियोसाइडल होते हैं वो क्या है बैक्टीरिया को किल कर देते हैं। तो जो हमारे पेनिसिलिन और जो सेफेलोस्पोरिन्स थे तो वो क्या है बैक्टीरियोसाइडल थे, यानी वो बैक्टीरिया को किल कर देते थे, यानी उसकी सेल वॉल को जो है डैमेज कर देते थे ऊपर से, यानी पंक्चर कर देते थे। और फिर क्या है आ, उसकी वजह से क्या है बैक्टीरिया पंचर हो जाता था, उसके अंदर का जो मटेरियल है वो बाहर निकल जाता था, तो इससे क्या है बैक्टीरिया मर जाता था। लेकिन ये क्या है बैक्टीरियोस्टेटिक होते हैं, ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देते हैं, है ना, उसे सप्रेस कर देते हैं। तो ये कैसे करते हैं, तो it bind with the fifty S ribosome. तो इसमें क्या है जो उसकी आरएनए और जो डीएनए चेन रहती है उसमें क्या है राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। तो एक होता है हमारा फिफ्टी एस राइबोसोम, एक होता है हमारा थर्टी एस राइबोसोम। तो ये क्या करते हैं फिफ्टी एस राइबोसोम्स के साथ बाइंड कर जाते हैं, है ना, इसके साथ जो बाइंड कर जाएगा ये ड्रग। और फिर क्या करेगा ये स्टॉप द ट्रांसलेशन प्रोसेस और प्रोटीन सिंथेसिस। तो इसकी जो ट्रांसलेशन प्रोसेस होती है ना फिफ्टी एस राइबोसोम्स पे, है ना, और जो प्रोटीन सिंथेसिस होती है उसे क्या है ये ब्लॉक कर देता है, ठीक है। और इसे ब्लॉक करने की वजह से क्या होता है कि उसकी जो ग्रोथ होती है बैक्टीरिया की वो रुक जाती है। अब ग्रोथ कैसे रुक जाती है कि बैक्टीरिया की जब प्रोटीन सिंथेसिस होती है तो वह क्या अपने आप को मल्टीप्लाई करता जाता है, एक से दो, एक से तीन। तो प्रोटीन सिंथेसिस का मतलब है एक तरह से उसका जो खाना बन, बनना जो बंद हो जाता है, तो इसकी वजह से क्या उसकी ग्रोथ रुक जाती है, उसके मल्टीप्लिकेशन रुक जाते हैं और फिर क्या है कुछ टाइम बाद जो है बैक्टीरिया जो है मर जाता है। तो एक तरह से ये जो है बैक्टीरिया के खाने को रोक देते हैं, यानी प्रोटीन सिंथेसिस को रोक देते हैं, ट्रांसलेशन प्रोसेस को रोक देते हैं। इसकी वजह से क्या है बैक्टीरिया की जो ग्रोथ होती है वो रुक जाती है और जो है बैक्टीरिया इनएक्टिव हो जाता है। ओके, अब बात करते हैं इसके यूजेस की। erythromycin होते हैं उसके यूजेस क्या होते हैं। तो एक तो इसका सबसे पहला यूज रहता है वो क्या है डिप्थीरिया और पर्ट्यूसिस में जो है यूज किए जाते हैं। तो ये दोनों जो है सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, यानी सांस से रिलेटेड डिजीज है, तो इन दोनों में जो है यूज किया जाता है इसे। और फिर जो सेकंड यूज है इसका वो है हमारा आरटीआई यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। तो अगर आपके गले में या रेस्पिरेशन रिलेटेड अगर कोई दिक्कत आती है तो उस इन्फेक्शन में भी इसे यूज किया जाता है। और थर्ड है used as alternative to penicillin resistance patient. तो ऐसे कुछ लोग होते हैं जिन्हें क्या पेनिसिलिन लेने से प्रॉब्लम होती है, ठीक है, उन्हें एलर्जी कॉज होती है, हाइपरटेंशन यानी ब्लड प्रेशर भी बढ़ता है, या फिर जो है पेनिसिलिन खा खा के उनकी बॉडी बिल्कुल रेजिस्टेंट हो गई, यानी पेनिसिलिन वो लेते हैं तो कोई असर नहीं करती। तो ऐसे लोगों के लिए क्या है एज ए अल्टरनेटिव यानी एक दूसरा ऑप्शन जो होता है वो यही होता है erythromycin, तो वो इसे ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हमारा जो erythromycin है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अगर इसमें कोई टफ चीज़ थी तो वो वो बस इसका स्ट्रक्चर थी। तो अगर आप स्ट्रक्चर को याद कर लेते हो तो बाकी इसमें कुछ बचता नहीं है याद करने के लिए। आप जो है आसानी से इसके यूजेज और जो है करेक्टरिस्टिक लर्न कर सकते हो। और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में तो कुछ था ही नहीं, आप आसानी से एक सिंपल सा डायग्राम बना के जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन लिख सकते हो। तो ये हमारा यहाँ पे erythromycin फिनिश हो चुका है। तो अब हम बात करेंगे अगले ड्रग की जिसका नाम है Clarithromycin. तो ये हमारी दूसरी क्लास है macrolide Antibiotics की। तो erythromycin की तरह ये भी हमारी एक एंटीबायोटिक है। तो यहाँ पे सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर दिया, तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, तो इसकी कोई ट्रिक नहीं है याद करने की, ये आपको मेहनत से याद करना पड़ेगा। तो आप स्ट्रक्चर को देख सकते हैं। और अब बात करेंगे इसकी प्रॉपर्टीज़ की, यानी इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स है उसकी बात करेंगे। तो इसकी जो करेक्टरिस्टिक और जो प्रॉपर्टीज है वो सेम बिल्कुल आपकी erythromycin की तरह ही है। यानी आपको जो आपने जो erythromycin में जो इसकी करेक्टरिस्टिक्स पढ़ी थी ना, जो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, कि ये स्लाइटली येलो होता है, क्रिस्टलाइन पाउडर फॉर्म होता है, हाइग्रोस्कोपिक होता है नेचर में, Odourless, bitter, slightly soluble, purely soluble, ठीक है। तो ये जो है जितनी भी इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं वो बिल्कुल आपको Clarithromycin में लिख देनी है। तो मैंने यहाँ पे इन्हें लिखा नहीं है, आप क्या है जो अगर erythromycin की आप याद कर लोगे तो यहाँ पे जो है आप सेम टू सेम लिख सकते हो, कुछ भी आपको चेंज नहीं करना है, सेम जो प्रॉपर्टी है बिल्कुल आपकी erythromycin की तरह ही है। तो प्रॉपर्टी आप उसकी जो है लिख सकते हो उसकी जगह पे। और अब बात करें इसके मोड ऑफ एक्शन की, तो मोड ऑफ एक्शन भी हमारा सेम ही है, बस थोड़ा सा इसमें चेंज है। तो जैसे मोड ऑफ एक्शन में आप कुछ पॉइंट्स तो उसी की तरह लिख सकते हो, जैसे तो मोड ऑफ एक्शन में आप कुछ पॉइंट लिख सकते हो, जैसे बैक्टीरियोस्टेटिक नेचर में होता है तो यानी ये भी हमारा बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देता है। लेकिन इसकी जो बाइंडिंग की प्रोसेस है वो थोड़ी सी अलग है। जैसे ये भी क्या है, फिफ्टी एस राइबोसोम्स के साथ जो है बाइंड कर जाता है और ट्रांसलेशन को रोक देता है, है ना। तो ये भी हमारा सेम जो है फिफ्टी एस राइबोसोम्स के साथ जो है बाइंड करता है, उसको ब्लॉक करता है और इससे क्या है इसकी जो प्रोटीन की सिंथेसिस है वो रुक जाती है। लेकिन इसमें क्या है जो आरएनए डिपेंडेंट प्रोटीन सिंथेसिस होती है तो वो हमारी स्टॉप हो जाती है, यानी वो रुक जाती है, ठीक है। तो उसमें जो है नॉर्मल हमारी जो प्रोटीन सिंथेसिस और जो ट्रांसलेशन प्रोसेस थी वो रुक रही थी, लेकिन इसमें जो है आरएनए डिपेंडेंट प्रोटीन सिंथेसिस ये हमारी जो है स्टॉप हो रही है। तो इसमें बस यही डिफरेंस है इसके मोड ऑफ एक्शन और उसके में। तो बाकी चीज़ें सेम है, बैक्टीरियोस्टेटिक होते हैं नेचर में और जो है बाइंड करते हैं फिफ्टी एस राइबोसोम्स के साथ, ये भी हमारे सेम है बिल्कुल। और क्या रोक देते हैं उसमें जो है ट्रांसलेशन प्रोसेस रुक जाती थी और प्रोटीन सिंथेसिस रुक जाती थी, और इसमें जो है आरएनए डिपेंडेंट प्रोटीन सिंथेसिस रुक जाती है। तो बस इतना सही डिफरेंस है और कोई भी आप जो है सेम लिख सकते हो, ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और अब बात करते हैं इसके यूजेस की कि क्या इसके यूजेस हैं। तो अगर हम बात करें तो इसका पहला यूज हमारा जो एच पायरोली जो बैक्टीरिया इन्फेक्शन होते हैं ना उसमें जो है यूज होते हैं और जो है ड्यूडेनल अल्सर में भी यूज होते हैं, है ना। तो एच पायरोली के बारे में मैं आपको पिछले एक वीडियो में बता चुका हूँ, जिसमें मैंने फार्माकोलॉजी में आपको एक चैप्टर कराया था, उसका नाम था ड्रग एक्टिंग ऑन जीआईटी, यानी यानी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जो इन्फेक्शन होते हैं तो इसमें जो है इस बैक्टीरिया का काफ़ी अच्छा रोल रहता है। तो ये क्या करता है कि जो गैस्ट्रिक यानी जो आपका पेट रहता है उसमें जो एच सी एल से प्रोटेक्ट करने के लिए एक लेयर होती है, ठीक है, जिसका नाम होता है आपका म्यूकस लेयर, है ना। तो ये जो म्यूकस लेयर होती है ये क्या है एच सी एल से जो है आपके जो पेट, आपका जो स्टमक होता है उसे जो है प्रोटेक्ट करती है, यानी उनके बीच में एक बॉल का काम करती है। और ये बैक्टीरिया क्या करता है उस बॉल को जो है डैमेज कर देता है। इससे क्या है जो एच सी एल होता है वो आपके जो है आपका जो स्टमक होता है उससे जो है टच हो जाता है और आपको जो अल्सर कोज कर देता है। तो इस बैक्टीरिया को यानी इससे जो इन्फेक्शन होते हैं यानी ये जो डैमेज पहुंचाता है आपके पेट में, उससे जो है आपको ये प्रोटेक्ट करती है, ये एंटीबायोटिक होती है। तो इस एंटीबायोटिक को क्या है कुछ दो चीज़ों के साथ लिया जाता है, जो होता है हमारा ओमीप्राजोल और एक होता है हमारा पेंटोप्राजोल। तो इनके साथ जो है Clarithromycin को लिया जाता है।
और बात करें इसके अदर यूजेस की तो हमारी जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में यूज होता है और फेरेंजाइटिस में होता है, टॉन्सिलिटिस में होता है। और अगला जो यूज है वो हमारा स्किन इन्फेक्शन, तो ऑइंटमेंट के फॉर्म में भी इसे लिया जाता है। बात करें इसके अगले की तो वो हमारा न्यूमोनिया में, ठीक है, तो हमारा माइल्ड और मॉडरेट दोनों न्यूमोनिया में जो है यूज होता है। तो बस यहाँ पे जो है Clarithromycin जो है फिनिश हो चुका है, तो आपको बस स्ट्रक्चर देखना है और इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो आपको सेम लिखनी है erythromycin की तरह, मोड ऑफ एक्शन भी आपको सेम लिखना है और जो है यूजेस भी आपको थोड़े से बस चेंजेस करके लिख देने हैं। तो ये हो गया हमारा Clarithromycin. तो ये बड़ा ही आसान है आपको, I hope आपको समझ में आ गया होगा। और अब बात करते हैं हम अपने तीसरे ड्रग की, जिसका नाम है Ezithromycin, ठीक है। तो आपने erythromycin पढ़ लिया, Clarithromycin पढ़ लिया और अब ये तीसरा है हमारा Ezithromycin. तो ये भी हमारा बिल्कुल उन्हीं की तरह आसान है, तो बस आपको इसका स्ट्रक्चर देख लेना है और स्ट्रक्चर अगर आप कर लेते हो तो उसके बाद सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। तो प्रॉपर्टीज़ की सबसे पहले बात करते हैं, तो कुछ पॉइंट्स तो आपके जैसे जो erythromycin था उसी की तरह आपको सेम लिखने हैं, बस आपको कुछ अलग से लिखना है। तो बस एक चीज़ लिखनी है आपको कि it is highly soluble in D M S O, ठीक है। तो डी एम एस ओ क्या होता है, डाई मिथाइल सल्फा ऑक्साइड, ठीक है। तो वैसे ये erythromycin की हम बात करें तो वो क्या है, वाटर में लेस सॉल्यूबल होती है, यानी उसकी सॉल्युबिलिटी कम होती है, और जो है अल्कोहल में भी उसकी जो है सॉल्युबिलिटी कम होती है। लेकिन हम बात करें इसकी Ezithromycin की तो ये क्या है, हाईली सॉल्यूबल होता है। तो एक लिक्विड होता है D M S S O, D M S O, तो उसमें क्या है, ये हाईली सॉल्यूबल होते हैं। तो एक पॉइंट है, तो एक जो पॉइंट है ये आपको अलग से ऐड कर देना है। और दूसरा पॉइंट जो है, it is highly metabolized in liver because of N demethylation and O demethylation, ठीक है, रिएक्शन। तो आपको ये दो चीज़ें याद रखनी है, एक है हमारा एन डीमेथाइलेशन और एक हमारा ओ डीमेथाइलेशन। तो ये जो दो रिएक्शंस होती हैं, एक है लिवर में होती हैं, तो इसकी वजह से क्या है, ये हाईली यानी आप बहुत जल्दी यानी मेटाबोलाइज हो जाता है, यानी बहुत अच्छी इसकी जो है मेटाबोलाइज की प्रोसेस है। तो इसके लिए क्या है, जो है डोज होता है वो क्या थोड़ा सा ज़्यादा दिया जाता है और ड्रग्स के कंपेयर में। अब बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन की कि किस तरह से काम करते हैं। तो आपको मोड ऑफ एक्शन क्या है, सेम तो सेम टू सेम आपने जो Clarithromycin में जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन लिखा है, ठीक है, तो वही आपको लिख देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Clarithromycin का, तो आप जो है सेम इसी की तरह लिख सकते हो। बात करें इसके यूजेस की तो वो हमारे आई टी आई यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में, मलेरिया में यूज हो सकता है, और जो है गनोरिया में यूज हो सकता है, कॉलेरा में यूज हो सकता है, टाइफॉइड में हो सकता है, और क्या है माइल्ड और मॉडरेट जो है निमोनिया में भी हो सकता है। तो ये हमारा हो गया Ezithromycin. तो यहाँ पे हमारे जो तीन जो मेडिसिन है यानी जो तीन ड्रग्स हैं उनके बारे में हमने अच्छे तरीके से पढ़ लिया। ये बिल्कुल भी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस आप इसके स्ट्रक्चर्स को देख लेना, दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेना, तो बड़ी आसानी से आप लिख सकते हो। तो अगर आप erythromycin कर लेते हो तो उसकी वजह से जो है ये दोनों भी आपके आसानी से हो जाएंगे, क्योंकि सारी चीज़ें लगभग सेम ही है, ज़्यादा कुछ अलग नहीं है। तो इसमें आपको एक तो सार नहीं पढ़ना पड़ रहा, और उसके अलावा आप जो स्टीरियो केमिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हो तो इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा आसान हो जाते हैं।
तो आपके जो तीन टॉपिक हो चुके हैं इसमें, और हमारे जो यूनिट टू का जो हमारा जो सेकंड चैप्टर है ये फिनिश हो चुका है। और अब हम अगले चैप्टर में जो अगले ड्रग्स के बारे में देखेंगे जो हमारे मैक्रोलाइड से रिलेटेड है। I hope आपको सबको समझ में आ गया हो। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप जो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। Good bye and take care.